नमस्कार बच्चों, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आप सभी का बहुत इंपॉर्टेंट टाइम चल रहा है, इस क्लास का भी, आपकी लाइफ का भी, क्योंकि एग्जाम पे एग्जाम हुए जा रहे हैं। थोड़े से टेंशन में होंगे क्योंकि काफ़ी लेंथी सिलेबस है जिसको रिवाइज करना है और एग्जाम में बिल्कुल भी सांस लेने की फुर्सत नहीं है। जैसे ही पीरियोडिक वन हुए, उसके बाद पीरियोडिक टू, उसके बाद मिड टर्म, एनुअल, पता नहीं क्या क्या चल रहा है। तो थोड़ा सा आप रिलैक्स फील करोगे Focus Syllabus के साथ। ये Focus Syllabus क्या है? Focus Syllabus मेरी तरफ से नहीं दिया जा रहा है, आपके स्कूल टीचर्स इसको नहीं दे रहे, ये DOE की तरफ से यानी कि हमारे Education डिपार्टमेंट की तरफ से रिलीज किया गया है Focus Syllabus. इसमें वो टॉपिक्स दिए गए जिनके ऊपर आपको फोकस करना है, जिनके ऊपर टीचर्स को फोकस करना है, जिनके ऊपर स्कूल को फोकस करना है। यानी हम काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं यहाँ पर आपको नहीं मिलेंगे, कुछ ही टॉपिक्स मिलेंगे जिन पर अगर आप फोकस करते हो तो 95% स्कोर करना आपके लिए ईजी हो जाएगा। ये वन टाइम ऑफर आपके लिए आया। वन टाइम ऑफर आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन के कारण क्लासेस है आपकी रेगुलर नहीं हो पाई है, तो थोड़ा सा आपका प्रेशर रिलीज करने के लिए Focus Syllabus है वो रिलीज किया गया। तो यहाँ पर हम आज बात करेंगे संस्कृत के Focus Syllabus की। बाकी सभी सब्जेक्ट का Focus Syllabus हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो चलिए देखते हैं हमें संस्कृत में किन टॉपिक्स के ऊपर हमें फोकस करना है। तो यहाँ पे जो पहला भाग रहेगा हमारा भाग ए, इसमें दिया गया अधोलिखित पाठाधारणे पठित अवबोधनम। यहाँ पर हमारे पठित अवबोधनम की बात करें, जैसे कि हमारे प्रश्न प्रकारा एक पदनात्मक या पूर्ण वाक्यात्मक है या विकल्पात्मक है या फिर मंजूषाया साहित्य श्लोकावंश्य या फिर भावार्थस्य रिक्त स्थान पूर्ति है घटनाक्रमानुसारम लेखनम। तो ये इस टाइप के प्रश्न यानी कि आपके प्रश्न लिखना है, चाहे वो एक पद के हो या पूर्ण वाक्य के हो या विकल्प वाले हो या फिर आपको श्लोक या भावार्थ स्पष्ट करना हो या रिक्त स्थान के हो या घटनाक्रमानुसारम कथा लेखनम यानी कि घटनाक्रम के अनुसार आपको कहानी लिखनी हो, तो इन सभी के लिए जो आपके पाठ के आधारित पठित अवबोधनम से रिलेटेड जो प्रश्न रहेंगे वो रहेंगे आपके कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है, सिर्फ उन्हीं पर फोकस करना है। सो अधोलिखित पाठनाम अध्ययनम विशेष रूपेण करणीयम एते पाठ है महत्वपूर्णा संति। ये जो पाठ दिए गए सबसे इंपॉर्टेंट पाठ रहेंगे जिनके ऊपर आपको फोकस करना है। तो पहला स्वर्ण काक है, द्वितीय पाठ है जो गद्य का है, उसके बाद गोदोहनम तृतीय पाठ है ये नाट्य का है, उसके बाद सुक्ति मौकितम ये पंचम पाठ है, उसके बाद भ्रांतोबाल है ये आपका षष्ठ पाठ है, उसके बाद सिकता सेतु है ये आपका नौन पाठ है। यानी कि आपको स्वर्ण काक है, गोदोहनम, सुक्ति मौक्तिकम, भ्रांतोबाल है, सिकता सेतु है। तो इन पाठ के ऊपर यानी कि आपका सेकंड, दूसरा, तीसरा, पांचवा, छठा और नौवां, ये आपके पांच पार्ट हो जाते हैं, जिनमें से दो गद्य के रहेंगे, दो नाटक रहेंगे, नाट्य रहेंगे, एक पद्य का रहेगा। तो इन पांच पार्ट से आपके रहेंगे जो प्रश्न है, चाहे वो एक पद वाले यानी कि वन मार्क्स के क्वेश्चंस रहेंगे, मैक्सिमम यहीं से रहेंगे जो आपके पाठों पर आधारित रहेंगे। यह श्लोक या फिर भाव स्पष्ट करना है वो भी यहीं से रहेंगे, या घटनाक्रमानुसार आप कथा लिखते हो, इसमें दिया होता है, कहानी लेखन होता है, वो भी इन्हीं चैप्टर में से रहेंगे। तो आप मार्क कर लीजिए अपनी बुक के ऊपर ये पांच पार्ट आपको अच्छे से तैयार करने, यानी बाकी चैप्टर के ऊपर फोकस करने के बजाय आप पूरी एनर्जी यहां पर लगाइए। उसके बाद यहां पर इन्हीं जो पार्ट हैं इसमें जैसे रेखांकित पदानी जो आपको प्रश्न निर्माणम होता है, रेखांकित पद दिया जाता है, उससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, वो भी इन्हीं पार्ट से रहेंगे। या फिर आपके जो पर्याय पदनामा यानी कि विशेष्य विशेषण से रिलेटेड जो क्वेश्चन रहेंगे वो भी इन्हीं में से रहेंगे। या फिर आपके भाषिक जो कार्यालय है जो होंगे भाषा से रिलेटेड अन्य जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार के, जैसे विशेषण विशेष्य या पर्याय विलोम पदचन्यम या फिर कृत्रिम क्रिया से रिलेटेड है या वाक्य कृत्रिम क्रिया पदचन्यम, यानी भाषा कार्य से रिलेटेड भी जितने भी प्रश्न पूछे जाते हैं उनके लिए भी यही चैप्टर रहने वाले हैं। यानी पांच ही पार्ट हैं जिनके ऊपर आपको फोकस करना है। किसी भी टाइप के प्रश्न आप सभी को पता है किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो जो भी पूछे जाते हैं तो पार्ट आप पांच ही करने वाले हो। अब जो दूसरा भाग है व्याकरण का आपका भाग आ जाता है, उसमें आपका क्या क्या रहेगा। अपठित अवबोधनम आपका रहेगा। अपठित जैसे गद्यांश आपका होता है हिंदी में, वैसे ही अपठित आपका अवबोधनम है, जिसको तो आप कहां से तैयार करोगे, वो तो आपका कॉमन करंट का कोई इश्यू टॉपिक होगा उससे रिलेटेड रहेगा। पत्र लेखनम रहेगा आपके, आपको उसकी तैयारी करनी है। पत्र लेखनम कौन से, जो आपके जनरल टॉपिक्स हैं उनसे रिलेटेड तैयारी करोगे, जैसे कोरोना से रिलेटेड है, आपकी ऑनलाइन स्टडी से रिलेटेड है, तो इस टाइप के टॉपिक्स है उसको अच्छे से तैयार कर लोगे। चित्रवर्णनम अनुच्छेद लेखनम, यानी आपको एक चित्र दिया जाता है और उस पर आधारित आपको उसका वर्णन करना है या फिर कोई निबंध लिखना है तो वो तैयारी करोगे। निबंध लेखन की अगर बात करें, हम अनुच्छेद लेखनम की बात करें, चाहे वो हिंदी में हो चाहे वो यहाँ पर आपके संस्कृत में हो, पर्यावरण प्रदूषण, कोरोना संकट या स्वास्थ्य ही महत्व इतना महत्वपूर्ण क्यों है, इस टाइप के कुछ जनरल से टॉपिक्स है, उनमें से कोई एक आपका अनुच्छेद पूछा जा सकता है, तो वो तैयार कर लोगे। संस्कृत भाषायाम अनुवाद है, यहाँ पर अनुवाद करना है तो वो तो आपको थोड़ा सा पकड़ होनी चाहिए संस्कृत के ऊपर, तो वो रहेगा व्याकरण में। इसके साथ साथ आपका संधि कार्याम में स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, ये तीनों प्रकार की संधि रहेगी। स्वर संधि में दीर्घ और गुण आदि तीन संधियां रहेगी। यहाँ पर व्यंजन संधि में अनुस्वार संधि एक ही रहेगी, बहुत कम हो गया सिलेबस।
और यहाँ पर आपकी विसर्ग संधि कंप्लीट रहेगी। शब्द रूपाणी जो आपको शब्द के रूप बताने, आकारांत पुल्लिंग शब्दा में बालकवत और पुल्लिंग शब्दा उकारांत में साधुवत और आकारांत स्त्रीलिंग शब्दा में लतावत और सर्वनाम शब्दा में अस्मद और युष्मद, यानी कि आपके किस में रहेंगे, शब्द के रूप बताने होते हैं। धातु के रूप जो आपको लिखने हैं, तैयार करने हैं, उसमें रहेंगे पठ आपका रहेगा, गम, वद, भू, क्रीड, अस, क्री, ये रहेंगे, सेव रहेगा। ओके, कारक उपपद विभक्त्य में आपका रहेगा द्वितीय में पारितय, निक्षा, प्रति, विना, तृतीया विभक्ति में आपका रहेगा सह, समम, सार्धम, चतुर्थी में रुच, दा, यच्छ, नमय, पंचमी में बहि, भी, रक्ष्य, षष्ठी में उपरी, अधय, पुरतय, पृष्ठ, ये आपको करना है। प्रत्यय करने आपको कत्वा, तुमुन और कत्वत्तु। उपसर्ग जो उपसर्ग दिया गया उपसर्गा में आपको करना है वी, प्रति, उप, अनु, प्र, अधि, अप, नी और अव। तो सिलेबस आपका यहाँ पर काफी लिमिटेड कर दिया गया है। अगर ये उपसर्ग पूरे करने होते या प्रत्यय पूरे करने होते तो बहुत सारा सिलेबस हो जाता है, या फिर हमें धातु काफी सारी करनी होती, तो यहाँ पर काफी शॉर्ट हो गया आपका ग्रामर का पोर्शन भी काफी शॉर्ट हो गया, आपके गद्यांश पद्यांश भी काफी कम चैप्टर्स रह गए। तो ये है आपका सिलेबस जिसके ऊपर फोकस करना। यहाँ पर आपके काफी सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं जो अभी हमने ऑलरेडी चैप्टर्स जो सिलेबस डिस्कस किया कि ये मिड टर्म के लिए या एनुअल के लिए, तो ये टॉपिक्स यहाँ पर दिए गए जिनके ऊपर फोकस करना है। जो आपके मिड टर्म के चैप्टर्स अलग होंगे, कम रहेंगे चैप्टर्स, तो वो चैप्टर्स रहेंगे, उनमें चैप्टर यही रहने, टॉपिक यही रहने। ये टोटल सिलेबस है। एनुअल के लिए भी आपको इन्हीं की तैयारी करनी है और मिड टर्म के लिए भी इन्हीं की तैयारी करनी है, लेकिन उसमें सिलेबस मिड टर्म में कुछ चैप्टर्स कम रहने वाले हैं। उम्मीद करता हूं आपको ठीक से समझ में आया होगा, ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और अगर आपको ये अच्छा लगा तो आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हाँ, वीडियो अगर अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी, आपको थोड़ा सा भी लगा कि इससे आपको कुछ सपोर्ट मिलेगा, तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.